कैसे एक नॉन सेलिब्रिटी चेहरे को, कैसे एक नए चेहरे को पवन सिंह ने उठाकर रातों रात एक स्टार चेहरा बना दिया। हम बात कर रहे हैं पुनीता प्रिया की, आरा वाले गाने की जो सिंगर हैं उनकी। आपको हम बता दें कि पुनीता प्रिया का एक इंटरव्यू बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जहां पर वो ये कहती नज़र आ रही हैं कि पवन सिंह ने ही उन्हें हवाई जहाज़ का टिकट कराकर मुंबई बुलाया था पटना से, और वहीं पर उन्होंने ये गाना रिकॉर्ड करवाया। साथ ही साथ उसके अलावा एक और गाना रिकॉर्ड कराया, यानी पुनीता प्रिया के साथ पवन सिंह का एक और गाना आने वाला है, वो भी एक लोकगीत है। यहाँ पवन सिंह के बारे में पुनीता प्रिया ने ये बात भी कही कि जब मैं उनके सामने बहुत नर्वस हो रही थी गाने में, तब पवन सिंह थे जिन्होंने मुझे ये ढाढ़स बढ़ाया कि मैं भी उन्हीं की तरह एक कलाकार हूँ, कलाकार समझकर गाओगी तो नर्वस नहीं होगी। पवन सिंह के इतने कहने भर की देर थी कि पुनीता प्रिया की सारी नर्वसनेस खत्म हो गई और उन्होंने बड़े ही अपने ही अंदाज में बड़े ही प्यार से ये गाना गाया और गाना आज रिकॉर्ड बना रहा है। वैसे हम आपको बता दें कि पुनीता प्रिया जो हैं उन्हें पवन सिंह ने ही भोजपुरी इंडस्ट्री में लॉन्च किया है, लेकिन इससे पहले भी इससे पहले भी उन्होंने स्टेज शो और कई देवी गीत हुए और भक्ति के जो गीत हुए उन्होंने वो गाए हैं और उन्हें उतनी पहचान नहीं मिली, लेकिन आरा वाले गाने को बहुत ही अच्छी पहचान मिली है। वाकई पुनीता बहुत ही खूबसूरत गायिका है और उनकी आवाज़ बहुत ही बेहतरीन है, जो आगे चलकर भोजपुरी इंडस्ट्री को एक नया मुकाम देगी। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए।